हेलो नमस्कार student, welcome to innovation study channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन एक नई एक्सरसाइज को शुरू करने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर 12 चल रहा था, एक्सरसाइज हमने 12.1 कंप्लीट कर लिया है। आज अपन शुरू करेंगे 12.2। तो देखिएगा, अगर आपने पीछे वाली क्लास से नहीं देखी है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से प्रत्येक क्लास को देख सकते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट संपूर्ण सिलेबस निःशुल्क करवाया जाएगा। इसके साथ साथ आपको जो भी इंफॉर्मेशन होगी बोर्ड से संबंधित वो बताई जाएगी। इसके बाद में आपको डेस्क वर्क करवाई जाएगी और लास्ट में आपको महत्वपूर्ण प्रश्न भी करवाए जाएंगे इसी चैनल पे। तो आप घर बैठे अपने कमरे के अंदर सब कुछ पता लगा सकते हैं, क्या इम्पोर्टेंट है, कैसे आपको पेपर करना है, किस प्रकार से पेपर आएगा, क्या पैटर्न रहेगा, सब कुछ आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। पहला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित निम्नलिखित व्यंजकों के गुणनखंड कीजिए। फैक्टर करने, गुणनखंड करने, टुकड़े करने। तो चलिएगा, ए स्क्वायर प्लस में, यानी ये हमारे पास में हमें दे रखा है आठ, सॉरी ए स्क्वायर प्लस में आठ ए प्लस में सोलह दे रखा है। यानी गुणा करने पे, गुणा होता है बाहर वालों का, बाहर वालों का आपस में गुणा, यानी सोलह ए स्क्वायर का गुणा करेंगे तो सोलह ए स्क्वायर बनेगा। और बीच वाले का होता है जोड़, यानी आठ ए, जोड़ने पे प्लस का आठ ए आना चाहिए और गुणा करने पे सोलह ए स्क्वायर आना चाहिए, गुणा करने पे सोलह ए स्क्वायर आना चाहिए। ऐसी दो संख्याएं आपके पास होनी चाहिए, या आठ ए के ऐसे टुकड़े कर दो कि गुणा करने पे तो बन जाए सोलह ए स्क्वायर और जोड़ने पे बन जाए आठ ए। तो आपने लिखा चार ए प्लस में चार ए प्लस में सोलह, ठीक है। ओनली फॉर बीच वाले के ही टुकड़े होंगे, बाहर वाले सेम के सेम रहेंगे प्यारे विद्यार्थियों। चार और चार आठ ए बन जाएगा, चार चौके सोलह ए गुणा ए स्क्वायर बन जाएगा। तो ये आपके पास में क्या प्राप्त होगा, फर्स्ट दो से क्या कॉमन आएगा, ए कॉमन आएगा, तो ये बन जाएगा ए प्लस में चार। सेकंड दो से क्या कॉमन आएगा, चार कॉमन आएगा, तो ये बन जाएगा ए प्लस में चार। दोनों में चार का भाग जा रहा है इसलिए चार कॉमन आ गया। कॉमन होता है उभयनिष्ठ होना। अब दोनों में ए प्लस चार, ए प्लस चार ब्रैकेट में है, तो ए प्लस चार और ये बन गया ए प्लस चार। ये आपके गुणनखंड हो गए, टुकड़े हो गए। आगे या तो ये आंसर दे सकते हो या दोनों ही सेम है तो ए प्लस चार और ए प्लस चार का होल स्क्वायर कर सकते हो, या आप ये जवाब दे सकते हो, ये आंसर दे सकते हो। समझे क्या?
समझे क्या बताइए, समझे हैं तो नेक्स्ट पे चलते हैं। फिर सेक, सेकंड नंबर करते हैं, बीच में लाइनिंग कर देता हूं, गड़बड़ ना हो। अब देखो प्यारे विद्यार्थियों, गुणा करने पे तो 25 पी स्क्वायर आना चाहिए, जोड़ने पे माइनस के 10 पी आना चाहिए। तो आपने लिखा पी स्क्वायर माइनस के पाँच पी माइनस के पाँच पी प्लस के 25। तो इसमें से फर्स्ट दो में से क्या कॉमन आएगा, पी कॉमन आएगा, पी माइनस में पाँच और माइनस के पाँच कॉमन आ गया तो पी माइनस के पाँच, तो ये बन गया पी माइनस में पाँच और ये है पी माइनस के पाँच। या तो ये आंसर दे सकते हो या आप दे सकते हो पी माइनस में पाँच का होल स्क्वायर, यही है। और a माइनस बी का होल स्क्वायर ओपन करते हैं, उस तरीके से ओपन करोगे तो वापस यही क्वेश्चन बन जाएगा, तो आपका एकदम राइट आंसर है, कोई दिक्कत है नहीं, कोई किंतु परंतु ही नहीं है। क्या समझे? इसके बाद में देखो 25 गुणा करने पे तो आना चाहिए 25 गुणा 9, पच्चीस आठ दो सौ पच्चीस निमा दो सौ पच्चीस होता है, दो सौ पच्चीस एम स्क्वायर, और जोड़ने पे आना चाहिए तीस एम, जोड़ने पे आना चाहिए तीस एम। तो ऐसी कोई संख्याएं आपको लेके आनी पड़ेगी, 225 यानी 15 और 15 30 हो जाते हैं, गुणा करने पे 15 का स्क्वायर 225 होता है, तो एकदम बिल्कुल राइट बताया सर आपने, ठीक है। और वैसे सर हमेशा ही राइट बताते हैं अगर आपने विश्वास किया है तो। 25 एम स्क्वायर प्लस में आपने लिखा 15 एम प्लस के 15 एम प्लस के 9, फर्स्ट दो से कॉमन ले लो और सेकंड दो से कॉमन ले लो। फर्स्ट दो से देखो 15 में और पाँच पच्चीस में 5 का भाग जा रहा है और एक एम है, तो ये बन गया पाँच एम प्लस में 15 में 5 का भाग चला गया तो 3 बच गया, प्लस में इसमें 3 का भाग जा रहा है, 15 में 3 का भाग देंगे तो 5 आएगा, पाँच एम, और 9 में 3 का भाग देंगे तो 3 आएगा, ठीक है। तो ये बन जाएगा पाँच एम प्लस में 3 और ये बन गया पाँच एम प्लस में 3, पाँच एम प्लस में 3 दोनों में कॉमन आ रहा है, देखो यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, ये कॉमन ले लिया, बच गया यहाँ पे पाँच एम प्लस में 3, तो ये रिजल्ट बन गया पाँच एम प्लस में 3। या तो ये आंसर दे सकते हो या आप इसका होल स्क्वायर कर सकते हो, ठीक है, ये या फिर ये आंसर आप बता सकते हो। इसके बाद में देखो नेक्स्ट आ जाता है 4 नंबर।
गुणा करने पे तो आपके पास में आना चाहिए उनचास गुणा उनचास गुणा क्या बनना चाहिए भी, या तो ऐसे कर सकते हो इसको। एक तरीका तो मैंने ये बता दिया आपको, बाकी आप क्या कर सकते हो देखो, मैं इसको एक तरीके से और भी करा दूं फिर किंतु परंतु नहीं रहेगा, ठीक है। मैं पहले को दूसरे तरीके से करता हूं, देखो किस प्रकार से करते हैं इसका सॉल्यूशन। एक बेटा इसका दूसरा सॉल्यूशन भी है, सभी का दूसरा करवा दूंगा। एक तो ये तरीका है, एक देखो ए स्क्वायर को अपन क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर को अपन ए स्क्वायर कर सकते हैं, कोई चेंज नहीं करना, A square A whole square plus में आठ को अपन लिख सकते हैं दो गुणा ए गुणा चार, यही तो कर सकते हैं ना, दो गुणा, मैं गुणा में लिख दूं इसको, ब्रैकेट में ना लिखकर ऐसे लिख दूं, दो गुणा ए गुणा चार प्लस में सोलह को क्या लिख सकता हूं, चार का स्क्वायर, सोलह को क्या लिख सकता हूं, चार का स्क्वायर लिख सकता हूं। तो ये क्या बन गया आपके पास में, ए स्क्वायर प्लस में दो ए बी। अब यहां पे मैं फॉर्मूला लिख रहा हूं, अब थोड़ा सा ध्यान से सोचना प्यारे विद्यार्थियों, क्या कर रहा हूं मैं यहां से, मेरे पास आता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, वो होता है A square plus two A B plus B square, ये तो सभी ने पढ़ा होगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या बन जाएगा, इसका सॉल्यूशन क्या बनेगा, देखो अब ए स्क्वायर को ए स्क्वायर लिख सकते हैं, ए प्लस टू फॉर्मूले का है ए बी, टू फॉर्मूले का है ए बी, ठीक है, प्लस में बी, तो ये आपने कर दिया, बी का मान चार है यहाँ पर, ये हो गया, इसका होल स्क्वायर हो गया। ए प्लस चार का होल स्क्वायर ओपन करोगे तो वापिस क्या बन जाएगा, ए स्क्वायर प्लस आठ ए प्लस सोलह। लिखोगे यहां ए बराबर तो है ए और बी बराबर है चार, ठीक है, आपका आंसर ये बनेगा, आपका आंसर ये बनेगा। इसी प्रकार से दूसरा देख लो, ये समझ में आ जाएगा। P का स्क्वायर है तो P का होल स्क्वायर प्लस माइनस में टू ए का मान कितना है P, B का मान कितना है पांच, B का मान कितना है पांच। अब देखो टू ए का मान तो P है और B का मान कितना है, मैं पांच कर दूं, देखो दो गुणा दो गुणा पाँच दस हो जाता है, तो टू पी पाँच ये कर दिया, टू ए बी कर दिया एक तरीके से, प्लस में पच्चीस का पच्चीस है, पच्चीस को क्या लिख सकता हूँ, पाँच का स्क्वायर लिख सकता हूँ। तो अब ये क्या बन जाएगा, यहाँ पे कौन सी आइडेंटिटी, कौन सा फॉर्मूला यूज होगा प्यारे विद्यार्थी बताओ जल्दी। ये बन जाएगा a माइनस बी का होल स्क्वायर, और ये कैसे ओपन होगा, A square minus two A B plus B square. यही तो यूज होता है ना, यही तो यूज होता है, का समझे। इसके बाद में देखो आप इसको क्या लिखोगे, यहां a का मान कितना है, p है, वह b का मान कितना है, पांच है, b का मान कितना है, पांच है। या आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं माइनस, ठीक है, तो माइनस का फॉर्मूले का निशान लग जाएगा, माइनस है वो फॉर्मूले का लगेगा, तो आपके पास में क्या बन जाएगा, ये बनेगा p माइनस में पाँच का होल स्क्वायर, ये आंसर आ जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। Is that clear? इसके बाद में तीसरा है पच्चीस एम को क्या लिख सकते हैं, पांच एम का होल स्क्वायर प्लस टू, ए का मान तो पांच एम है, पांच दूनी दस, तीन और रह गया, पीछे बी का मान हमने कर दिया तीन, प्लस में नौ को क्या लिख सकते हैं, तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं क्या, तीन का होल स्क्वायर। तो ये बन जाएगा, यहाँ एक मिनट बाद में फॉर्मूला लिखता हूं मैं, फॉर्मूला पहले आप समझ गए हो कौन सा फॉर्मूले की बात कर रहा हूं। देखो दो ही आइडेंटिटी यहाँ पे यूज हो रही है, a प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा A square plus two A B plus B square, ये आइडेंटिटी यहाँ पे यूज हो रही है, तो ये बन जाएगा आपके पास में, यहाँ a का मान कितना है, पाँच एम है, वह b का मान कितना है, तीन है, तो ये बन जाएगा पाँच एम प्लस में तीन का होल स्क्वायर, पाँच एम प्लस में तीन का होल स्क्वायर, ये आपके पास में प्राप्त हो जाएगा। अब ये शायद मुझे लगता है कि आप नीचे वाला फॉर्मूला, नीचे वाला मेथड ज़्यादा यूज मानोगे उसको, ठीक है, तो नीचे वाला करवा देता हूँ, कोई बात नहीं। ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों ही यूजफुल हैं, दोनों ही सही हैं, कोई गलत नहीं है, न तो ऊपर वाला गलत है न नीचे वाला गलत है।
गलत है तो बस हम नहीं पढ़ते हैं, वो बात गलत है, बाकी और सब कुछ सही है प्यारे विद्यार्थियों। देखो उनचास को क्या लिख सकते हैं, सात वाई का होल स्क्वायर प्लस टू, ए का मान सात वाई और प्लस में छत्तीस है, छत्तीस को लिख सकते हैं छह जेड का होल स्क्वायर, छह जेड का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। और बी का मान क्या हो जाएगा, छह जेड हो जाएगा, बी का मान क्या हो जाएगा, छह जेड हो जाएगा। अब आइडेंटिटी कौन सी यूज करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus B square, पहले मत लिखो आप, फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। टू ए बी लिखो पहले, two A B plus B square, तो ये बन जाएगा ए स्क्वायर। यहाँ ए का मान कितना है, सात वाई, बी का मान कितना है, छह जेड है, तब ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या बन जाएगा, सात वाई प्लस में छह जेड का होल स्क्वायर, सात वाई प्लस में छह जेड का होल स्क्वायर है। यहां पे बन जाएगा फोर एक्स का स्क्वायर, ये बन जाएगा टू एक्स का होल स्क्वायर माइनस में टू, ए का मान है टू एक्स, बी का मान है टू और प्लस में चार है, प्लस में चार है, तो चार को क्या लिखोगे, चार को क्या लिखोगे, दो का होल स्क्वायर लिखोगे, चार को लिखेंगे दो का स्क्वायर या दो का होल स्क्वायर। तो ये बन जाएगा आपके पास ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, A square minus two A B plus B square. तो ये होगा आपके पास में ए का मान है टू एक्स और बी का मान क्या है, बीच में तो माइनस का आएगा, बी का मान दो है, तो दो माइनस दो एक्स माइनस में दो का होल स्क्वायर है, दो एक्स माइनस में दो का होल स्क्वायर है, इसमें से कुछ और कॉमन भी ले सकते हैं ना अपन, होल स्क्वायर है, या तो ये आंसर बता सकते हैं, या आप बुक से मैच करना चाहते हैं तो दो का स्क्वायर दोनों में कॉमन आ रहा है, दो का स्क्वायर कॉमन आ गया, यहाँ पे बच गया x माइनस एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर कितना होता है, चार होता है, चार, ये है x माइनस एक का स्क्वायर, ये आंसर हो गया। Is that clear? चार x माइनस में एक का होल स्क्वायर, x माइनस में एक का होल स्क्वायर हो गया। Is that clear? इसके बाद में देखो ये है 121, ये होगा 11 बी का होल स्क्वायर माइनस में 88 है, माइनस में 88 है, इसको लिखेंगे 2, ए का मान क्या है 11 बी और प्लस में 16 को क्या लिखेंगे 4 सी का होल स्क्वायर और यहाँ पे बी का मान क्या है 4 सी, तो ये क्या बन जाएगा, आइडेंटिटी लगेगी ए माइनस बी का whole square, A square plus नहीं minus two A B plus B square, plus में बी स्क्वायर है, तो ये बनेगा आपके पास यहाँ ए का मान कितना है 11 बी है और बी का मान कितना है 4 सी है, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास में 11 बी माइनस में 4 सी का होल स्क्वायर, ये प्यारे विद्यार्थियों आंसर बनेगा। इसके बाद में नेक्स्ट पे करते हैं 7 नंबर क्वेश्चन। 7 नंबर क्वेश्चन में हमें दे रखा है एल प्लस एम का होल स्क्वायर, पहले इसको ओपन करते हैं, एल प्लस एम का होल स्क्वायर, तो L square plus two L M plus M square, ठीक है, माइनस में फोर एल एम। आपने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे आपने किया है ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर क्या है, A square plus two A B plus B square, यही तो है ना, ये इस तरीके से ओपन किया है हमने। तो देखो एल स्क्वायर एल स्क्वायर आ जाएगा, प्लस प्लस का तो टू एल एम है, माइनस का फोर एल एम है, तो माइनस का बचेगा यहाँ, प्लस का नहीं बचेगा, किसका बचेगा, माइनस का बचेगा टू एल एम, और प्लस में क्या है एम स्क्वायर है। यहां से क्या बन जाएगा, यहां ए बराबर तो है आपके पास एल व बी बराबर है एम, और यहां पे कौन सा ओपन हो जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। ये होता है A square minus two A B plus B square. तो इसके हिसाब से ए की जगह आप लिखेंगे एल माइनस एम का होल स्क्वायर, ये आंसर बन जाएगा एल माइनस में एम का होल स्क्वायर, ठीक है। ये नेक्स्ट है ए की पावर 4, इसको लिखेंगे ए स्क्वायर का square plus two A square, ये है बी स्क्वायर प्लस में ये है बी स्क्वायर का स्क्वायर, बी स्क्वायर का स्क्वायर है।
तो ये हो गया ए स्क्वायर का स्क्वायर, बी स्क्वायर का square, A square B square. यहां से लिखेंगे, यहां देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन होगा तो ए बराबर तो है ए स्क्वायर और बी बराबर क्या है, यहां से बी स्क्वायर है। ए की पावर चार को स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं और बी की पावर चार को भी स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो अपन जानते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square तो मत करो, एक बार टू ए बी कर दो, two A B plus B square आएगा, प्लस में क्या आ जाएगा हमारे पास में टू ए बी। एक मिनट रुकना, एक मिनट का टाइम लगेगा। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे थोड़ा राउंड अप हो रहा है, बीच में कुछ टाइम चलने के बाद में ये थोड़ा सा अपडेट होता है, ठीक है, लिखा हुआ पूरा अपडेट होता है तो इसमें थोड़ा सा दो चार सेकंड का टाइम लगता है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा अपन करेंगे, अपडेट तो हो गया है, ठीक है। अब देखो दोबारा देखो, two A B plus B square है, तो ये हो जाएगा हमारे पास, यहाँ ए का मान ए स्क्वायर है ना, तो ए स्क्वायर प्लस बी का मान बी स्क्वायर है और इसका होल स्क्वायर हो गया। इसका ओपन करोगे ना तो वापस यही बात बन जाएगी, वापस जो क्वेश्चन है वो आपके पास में बन जाएगा। वेरी सिंपल है, दोनों मेथड मैंने आपको समझा दिया है तीन क्वेश्चनों में करके, फिर नेक्स्ट में मैंने दूसरा ही मेथड यूज किया है। आगे देखो, एक आइडेंटिटी आपने बहुत अच्छे से पढ़ी होगी, क्या पढ़ा था, एक बार में चार पी स्क्वायर को क्या लिख सकता हूं, दो पी का होल स्क्वायर लिख सकता हूं, माइनस में नौ क्यू का स्क्वायर होता है तीन क्यू का होल स्क्वायर। अब होता है A square minus B square, इसको अपन एक बार तो प्लस में लिख सकते हैं ए प्लस बी, एक बार कर सकते हैं A minus B, A plus B A minus में बी, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास टू पी प्लस में three Q, two P plus में थ्री क्यू, और ये बन जाएगा टू पी माइनस में three Q, two P minus में थ्री क्यू, ये आपका आंसर बन जाएगा। ये आपका क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा। Is that clear? तो two P plus three Q और टू पी माइनस में थ्री क्यू, ये आपका राइट आंसर बन जाएगा।
इसी प्रकार से गुणनखंड करने, टुकड़े करने, तिरसठ और 112, इसमें से कुछ कॉमन आएगा। सात मैं दोनों से कॉमन ले लूं, दोनों तरफ सात उभयनिष्ठ लेने पे सात को कॉमन लेने से, तो मैं इसको ये लिख सकता हूं क्या, सात गुणा नौ ए स्क्वायर माइनस सात गुणा, मैं इसको कह सकता हूं सोलह, सात गुणा सोलह, सोलह सात एक सौ बारह होते हैं, बी स्क्वायर, दोनों से सात कॉमन आ गया, ये बन गया नौ ए स्क्वायर माइनस में सोलह बी स्क्वायर, ठीक है। अब ये बन जाएगा सात, नौ ए स्क्वायर को लिखेंगे अपन तीन ए का होल स्क्वायर माइनस में चार बी का whole square. Is that clear? अब एक बार प्लस में एक बार माइनस में, आइडेंटिटी यहां पे लिखी हुई है, तो सात तो बाहर रहेगा, three A plus four B, three A plus four B, और ये बन जाएगा थ्री ए माइनस में four B, three A plus four B और थ्री ए माइनस में फोर बी, ये प्यारा सा जवाब, प्यारा सा आंसर बन जाएगा। Is that clear? इसके बाद में उनचास एक्स स्क्वायर है, इसको क्या लिखेंगे, सात एक्स का होल स्क्वायर माइनस में छत्तीस है तो छः का वर्ग हो गया, छः का वर्ग हो गया, छत्तीस को छः का वर्ग। यहाँ पे तिरसठ और एक सौ बारह में पहले आपने सात कॉमन क्यों लिया, क्योंकि न तो तिरसठ किसी का वर्ग है न एक सौ बारह किसी का पूर्ण वर्ग है, तो हमने देखा कि इसमें कुछ कॉमन ले लिया जाए ताकि एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। तो कॉमन लेने के बाद में नौ ए स्क्वायर माइनस के सोलह बी स्क्वायर बचा, जो कि दोनों ही वर्ग हैं, नौ और सोलह दोनों ही वर्ग हैं। और यहाँ पे डायरेक्ट उनचास और छत्तीस वर्ग ही आ गए, तो हमें कॉमन लेने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे न कॉमन आ रहा कुछ। तो सात एक्स का होल स्क्वायर माइनस में छः बी का छः का स्क्वायर है, तो A A square minus B square, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो लिखेंगे सात एक्स प्लस में छः और ये बन जाएगा सात एक्स माइनस में छः, ये आपका राइट आंसर बन जाएगा। इसके बाद में ये लास्ट आ गया इसमें, ठीक है, वैसे लास्ट नहीं आया, ये पेज इसमें फिनिश हो गया, फिर नई स्लाइड हमें ओपन करनी पड़ेगी। तो ये बन गया आपके पास में सोलह एक्स की पावर पाँच और एक सौ चौवालीस, सोलह और एक सौ चौवालीस तो आप जानते हैं पूर्ण वर्ग है, लेकिन एक्स की पावर पाँच और एक्स की पावर तीन यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है ना, तो अपन क्या करते हैं इसमें से, इसमें से कॉमन ले लूं मैं, या तो एक्स की पावर तीन कॉमन ले लूं, या तो मैं यहां से x की पावर तीन को कॉमन ले लूं और साथ में सोलह भी कॉमन ले लूं, ताकि थोड़ा सा और इजी हो जाए हमारे पास। देखो या तो आप कर सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन मैं इसमें से सोलह एक्स की पावर सोलह x की पावर तीन कॉमन ले लेता हूँ, सोलह तो बाहर चला गया, x की पावर भी तीन चला गया, तो x की पावर पाँच बच, पाँच में से तीन निकाल दें, पाँच में से तीन घटा दें प्यारे विद्यार्थियों, क्या बचेगा, दो बचेगा। तो x की पावर दो माइनस में एक सौ चौवालीस में सोलह का भाग देंगे तो हमारे पास में कितना आएगा, नौ आएगा। एक सौ सोलह नीमा एक सौ चौवालीस होते हैं तो नौ, और x की पावर तीन तो बाहर चला गया तो ये ही बचा ओनली फोर, तो ये बन, बन जाएगा हमारे पास में सोलह एक्स की पावर तीन। इसको अपन लिखेंगे x की स्क्वायर माइनस में तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर है, तो ये बन जाएगा सोलह एक्स की पावर तीन। ये हो जाएगा आपके पास में एक बार तो प्लस में और एक बार माइनस में, ये आंसर बनेगा सोलह एक्स की पावर तीन, एक्स प्लस तीन और एक्स माइनस तीन, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, ये बन जाएगा। Is that clear? ये है A square minus B square, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, या तो एक बार L प्लस में m का होल स्क्वायर ओपन कर लो और L माइनस में m का होल स्क्वायर ओपन करके इसको कर लो। लेकिन अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं प्यारे विद्यार्थी, दोनों मेथड से करते हैं, दोनों हाथों में लड्डू है, कौन सा भी खा लें, सही है, ठीक है, खाना एक ही। अब देखो मैं यहाँ पे L प्लस एम का होल स्क्वायर ओपन करता हूँ तो ये बन जाएगा L square plus two L M plus M square, बीच में माइनस का साइन है। L माइनस में m का होल स्क्वायर क्या होता है, L स्क्वायर, बाहर माइनस है, एक बार मैं इसको ब्रैकेट में लिख रहा हूँ, L स्क्वायर माइनस में टू एल एम प्लस में m का स्क्वायर, बाहर माइनस है, फिर मैं माइनस का अंदर मल्टीप्लाई कराऊंगा तो ये बनेगा L square plus two L M plus में एम स्क्वायर माइनस में एल स्क्वायर प्लस माइनस और माइनस प्लस हो गया टू एल एम माइनस में एम स्क्वायर। अब देखो प्लस का एम स्क्वायर माइनस का एम स्क्वायर कट गया, एल स्क्वायर माइनस का ये कट गया, तो हमारे पास में दो एल एम और दो एल एम कितने बच गए, चार एल एम बच गए। कितना बन गया, चार एल एम बन गया, ये आंसर आ गया चार एल एम। ठीक है, इसके बाद में नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, तो ये बन जाएगा आपके पास तीन एक्स वाई का होल स्क्वायर।
ठीक है, और सोलह को क्या लिख सकते हैं, चार का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तीन एक्स वाई प्लस में चार, और ये बन जाएगा तीन एक्स वाई माइनस में चार, ये आंसर बन गया। तीन एक्स वाई प्लस में चार और तीन एक्स वाई माइनस में चार, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, प्यारे विद्यार्थियों ये आपका राइट आंसर होगा। इसके बाद में देखिएगा नई स्लाइड ओपन करते हैं। अब देखिएगा दूसरे का सातवां क्वेश्चन है, एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर है, तो इसको अपन क्या लिख पाएंगे, इसको अपन लिखेंगे जैसे अपन जानते हैं कि A square minus two A B plus B square होता है, उसको लिखेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, ये जानते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देखो x माइनस में y का होल स्क्वायर माइनस में z का स्क्वायर, z का स्क्वायर है, तो ये क्या बन जाएगा x माइनस में y का होल स्क्वायर। अब ये बन गया A square minus B square. अब यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, तो एक बार तो प्लस में और एक बार माइनस में, ये क्या बन जाएगा एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो करेंगे x minus y plus z. A का मान कितना है यहाँ पे x प्लस वाई है, और b का मान कितना है z है, और ये कर देंगे x माइनस में y माइनस में z, ये आंसर आ जाएगा, एक बार प्लस में एक बार माइनस में। इसी प्रकार से ये लास्ट एंड अंतिम है, इसको अपन को थोड़ा अलग करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, इसमें से कुछ निकाल लें। ये देखो ये एक तरीके से होल स्क्वायर ओपन होगा, कि-, किसी ना किसी का होल स्क्वायर बनेगा। इसमें साथ में माइनस भी मैं कॉमन ले लूं, तो देखो मैं क्या लिखूंगा इसको 25 और इसको अकेले को एक रखना है, 25 ए का स्क्वायर है, माइनस कॉमन ले लिया मैंने, माइनस कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बन गया देखो, जो माइनस का है वो प्लस का हो जाएगा, तो ये बन गया प्लस का फोर बी का स्क्वायर, प्लस का है वो बन गया माइनस का अट्ठाईस बी सी, और जो माइनस का है वो बन गया प्लस का उनचास सी स्क्वायर। तो ये बन जाएगा पच्चीस ए का होल स्क्वायर है, इसको लिखेंगे पाँच ए का स्क्वायर, क्या लिखेंगे पाँच ए का स्क्वायर माइनस ठीक है, फोर बी का स्क्वायर है, इसको अपन लिख देंगे एक बार टू बी का होल स्क्वायर माइनस में टू, ए का मान है टू बी प्लस बी का मान है सात सी, बी का मान कितना है सात सी है, सात सी प्लस में उनचास है वो लिखेंगे सात सी का होल स्क्वायर, सात सी का होल स्क्वायर। ये सात है भैया, तो ध्यान रखना, ये थोड़ा सा बांका टेढ़ा दिखाई दे रहा है, इसको सही लिख देता हूँ, सात है। अब ये हो जाएगा पांच ए का होल स्क्वायर माइनस, ये ओपन हो जाता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए का मान तो टू बी माइनस बी का मान है सात सी का होल स्क्वायर, और ये बन गया, एक बार मैं लिख देता हूं यहां से, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा A square minus two A B plus B square, और एक बन गया A square minus B square, तो एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, ऐसे ओपन करना है। तो ये क्या बनेगा, पांच ए का स्क्वायर है ना, पांच ए का स्क्वायर है, एक बार इसको लिख दिया पांच ए, ए हो गया पूरा, प्लस में बी का मान कितना है टू बी माइनस में सात, ये पूरा ए है, ये पूरा बी है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर है, तो अपन लिखेंगे सात सी। अब बीच में प्लस लगाना है, प्लस तो लगा दिया, माइनस करना है, तो पांच ए माइनस टू बी और अंदर माइनस के साथ हैं तो माइनस और माइनस प्लस सात सी, ये आंसर बन जाएगा पांच A plus two B minus के सात सी, पांच A minus two B plus में सात सी, ये आंसर बनेगा। तो इस प्रकार से हमने पहला और दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट किया है। लगभग आपकी क्लास आधा घंटा की हो चुकी है, तो तीसरा चौथा पांचवा क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज की क्लास में बहुत बड़ी क्लास हो जाएगी, लगभग एक घंटे से ऊपर की क्लास हो जाएगी, फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है, देखने में। तो यहीं तक रखेंगे, बस इतने में आप समझ गए होंगे और समझदार हैं, समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है। तो क्लास को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलेगा प्यारे विद्यार्थियों, आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।